क्लास आज हम पढ़ेंगे national income. Economics की पहली क्लास है और National Income से शुरू करेंगे। तो अच्छे से ज़रा हम सारे के सारे टॉपिक्स को देख लेते हैं National Income के किस तरीके से करने हैं। तो चेक करो शुरू से एकदम बिल्कुल बेसिक से। मैं सबसे पहले macro economics को आपको एक बार इंट्रोड्यूस कर देता हूँ क्या है, और फिर इसी हिसाब से हमें प्रिपरेशन करनी है। देख लेना क्लास कि आपका जो पूरा का पूरा economics है, economics का जो सिलेबस है आपका, वो कैरी करता है पूरा का पूरा हंड्रेड मार्क्स का। सौ नंबर का पूरा economics का सिलेबस है। और इस पूरे हंड्रेड मार्क्स में हमारे पास दो अलग अलग किताब है। सबसे पहली जो किताब है वो है Indian economic development, Indian economic development, और जो दूसरी किताब है हमारे पास वो है macro economics. और मैं जो पढ़ाऊँगा क्लास आपको अपने नोट्स से पढ़ाऊँगा, बाकी उसके बाद आप किसी भी किताब से खुद भी अपने आप चाहो तो पढ़ सकते हो। क्लियर है? तो आपका जो प्रैक्टिकल होगा स्कूल में, स्कूल में जो प्रैक्टिकल के नंबर मिलते हैं वो आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा और अस्सी नंबर का होगा आपका थ्योरी पेपर। जो थ्योरी पेपर है वो आपका एटी मार्क्स का होगा। टोटल जो बनेगा हंड्रेड मार्क्स का। अब इस एटी मार्क्स में फोर्टी मार्क्स जो होंगे वो होंगे macro economics के और फोर्टी मार्क्स होगा इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। तो मैं बात करता हूँ क्लास macro economics की सबसे पहले। तो ये जो macro economics है, मैक्रो, ये थियोरी और न्यूमेरिकल दोनों पे बेस्ड है। Macro economics जो है ये थियोरी और न्यूमेरिकल दोनों पे बेस्ड है और 40 मार्क्स का पेपर आना होता है जिसमें 10 नंबर के MCQ, true false, fill in the blanks, match the following, short questions रहते हैं। बाकी 30 नंबर में 7 क्वेश्चन आपको मिलते हैं उसमें। बस 7 क्वेश्चन आपको लिखने होते हैं जिसमें आपके न्यूमेरिकल भी होंगे लगभग 2 और कुछ थ्योरी के क्वेश्चन भी होंगे। तो ये जो macro economics है, सब लोग ध्यान से सुनते चले जाओ, समझते चले जाओ, ठीक है। जो macro economics है यहाँ पे, तो macro economics में अगर हम चैप्टर्स की बात करें तो सबसे पहला जो चैप्टर है वो है National Income. जो पहला चैप्टर है क्लास macro economics का वो है National Income. जो फर्स्ट चैप्टर है वो National Income है। और जो सेकंड चैप्टर है macro economics का, फर्स्ट is national income और सेकंड है money and banking, money and banking.
थर्ड जो चैप्टर है National Income हो गया, मनी बैंकिंग, ADAS एक चैप्टर है determination of income and employment, एक है इसमें गवर्नमेंट बजट, गवर्नमेंट बजट, और फाइनली हमारे पास जो चैप्टर है वो foreign exchange and BOP, foreign exchange and balance of payment. तो अगर हम इन पांचों को देखो, आपकी किताब में नंबरिंग कुछ और होगी, आपकी किताब में National Income के चार अलग अलग पार्ट होंगे, मनी बैंकिंग के मनी अलग, बैंकिंग अलग, एडीएस में तीन अलग अलग पार्ट होंगे, फॉरेन एक्सचेंज अलग होगा, बीओपी अलग होगा। लेकिन मैंने इसको यूनिट वाइज बांट दिया है, तो मेरे पास पूरी macro economics में ये हमें करना है। और सच कहूँ तो मुझे इंडियन इकोनॉमी और macro economics यानी कि पूरा का पूरा ये economics का सिलेबस ख़त्म करने में 2.5 मंथ्स का टाइम लगेगा, जब मैं ऑल्टरनेट डेज पढ़ाऊंगा, जब मैं अलग-अलग दिन पढ़ाऊंगा आपको, मल-, मतलब मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, तो इसमें लगभग ढाई मंथ का मेरे को टाइम लगेगा पूरा सिलेबस ख़त्म कराने में। तो मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट होगी कि आप एक भी क्लास मिस नहीं करोगे और डेली बेसिस पे इन चैप्टर्स को जब मैं पढ़ा दूंगा तो घर पे आपने डेली बेसिस पे कर लेना है। ढाई महीने में आपका पूरा सिलेबस 80 आउट ऑफ 80 का प्रिपरेशन हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? ढाई महीने के टाइम में हम पूरा सिलेबस अपना ख़त्म कर देंगे आराम से। तो जो National Income है हमारे पास, National Income, वो हमारे पास National Income करने के लिए क्लास लगेंगे लगभग छः। हम छः क्लास लेंगे लगभग National Income ख़त्म करने के लिए। मनी बैंकिंग में लेंगे हम दो क्लास, एडीएस में लेंगे लगभग चार से पाँच क्लास, बजट दो क्लास और फॉरेन एक्सचेंज बीओपी लगभग दो क्लास। छः दो आठ दो दस दो बारह, बारह चार सोलह एक सत्रह मान लो। तो लगभग सत्रह क्लासेस के अंदर हम पूरा का पूरा macro economics बिल्कुल जीरो टू एंड पूरा का पूरा ख़त्म कर देंगे। समझ रहे हो बात को? यानी कि लगभग एक महीना दो दिन या तीन दिन खींच के, ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना तीन दिन के अंदर यह आराम से ख़त्म हो जाएगा अगर हम ऑल्टरनेट डेज, डेज क्लासेस लेते हैं तो। ठीक है, ओके। तो चलो शुरू करते हैं अपना पहला चैप्टर जो है National Income. यहाँ से बिल्कुल जीरो से बिगिनिंग से इसको शुरू करते हैं। ठीक है, National Income. तो हम लोग अभी इसमें इसका जो न्यूमेरिकल पोर्शन है वो हम स्टार्ट करते हैं, National Income का न्यूमेरिकल पोर्शन। इसकी थियरी वगैरह हम बाद में पढ़ेंगे, पहले हम इसके सारे न्यूमेरिकल सीख लेंगे। लेकिन मानो इसके सारे न्यूमेरिकल छः छः नंबर के आते हैं एग्जामिनेशन में, आप ऐसे सीख लोगे ना कि एक मिनट में आप इसके न्यूमेरिकल सॉल्व कर लोगे आराम से। एक मिनट बहुत है इसके न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए। तो मैं शुरू कर रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान रखना। वैसे जैसे मैं बोलता हूँ National Income, तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए कि पूरे देश की इनकम कितनी है। National Income का मतलब है पूरी की पूरी इकोनॉमी की कितनी इनकम है, पूरे देश की इनकम कितनी है, उसको हम लोग बोलते हैं National Income. इकोनॉमी की इनकम, राष्ट्र की इनकम, इंडिया की इनकम, उसको बोलते हैं National Income. जैसे राम की इनकम, मोहन की इनकम, सोहन की इनकम, उसी तरीके से पूरे राष्ट्र की इनकम क्या कहलाई जाती है क्लास? National income. क्लियर है यहाँ तक? तो National Income इस चैप्टर में तीन बेसिक फॉर्मूले हमारे पास होते हैं। देर आर थ्री बेसिक फॉर्मूले। जैसे जैसे बता रहा हूँ कॉपी पे लिखते चले जाओ, अच्छे से इसको लर्न करते चले जाना। सबसे पहले मैं यहाँ लिखूंगा ग्रॉस और यहाँ पे आएगा नेट। ग्रॉस और नेट, ठीक है। चार, चार पांच लाइन छोड़ के लिखोगे नेशनल और डोमेस्टिक, ठीक है, नेशनल और डोमेस्टिक। फिर चार पांच लाइन छोड़ के आप लिखोगे मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। Gross, net, national, domestic, market price और फैक्टर कॉस्ट। क्लास में बता दूं लेफ्ट हैंड साइड जो तीनों हैं, ठीक है क्लास, लेफ्ट हैंड साइड जो ये तीनों आइटम है लेफ्ट हैंड साइड, वो हमेशा ज़्यादा होगा राइट हैंड साइड के आइटम से। जैसे ग्रॉस जो है वो ज़्यादा होगा किससे? नेट से। नेशनल जो है वो ज़्यादा होगा डोमेस्टिक से। मार्केट प्राइस जो है वो ज़्यादा होगा किससे? फैक्टर कॉस्ट से। तो ग्रॉस ज़्यादा है नेट से। देखो क्लास, ग्रॉस का मतलब जैसे आप किसी कंपनी में अगर काम करने जाओगे तो आपकी ग्रॉस सैलरी मान लो बीस हज़ार है, बीस हज़ार आपकी ग्रॉस सैलरी है, लेकिन आपको पूरे बीस हज़ार रुपये सैलरी नहीं मिलेगी, उसमें से आपका टैक्स कटेगा मान लो पाँच हज़ार रुपये, तो आपको जो सैलरी मिलेगी पंद्रह हज़ार। तो ये ग्रॉस सैलरी है और सैलरी ये नेट सैलरी है। उसी तरीके से ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट होता है। जैसे मान लो आपके घर पे सिलेंडर होगा सबके घर पे, तो इस सिलेंडर का जो वजन है वो मान लो तीस किलो है, ठीक है, तो इसके अंदर जो गैस है वो सिर्फ चौदह से पंद्रह किलो है, तो ये आपको जो गैस मिलता है वो पंद्रह किलो, वो नेट है, और जो पूरा का पूरा सिलेंडर का वजन है वो तीस किलो है, वो ग्रॉस है। तो ग्रॉस हमेशा ज़्यादा होगा और नेट हमेशा क्या होगा, सब कुछ काट कूटने के बाद होगा। तो सुनो मेरी बात, अगर आपको ग्रॉस से नेट में जाना है, ध्यान रखना ग्रॉस से नेट में, तो हम माइनस क्या करेंगे, डेप्रीशिएशन। ग्रॉस से नेट में जाने के लिए माइनस डेप्रीशिएशन और नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस डेप्री। डेप्रीशिएशन क्या होता है क्लास, जब किसी असेट की वैल्यू कम होती है तो उसकी जो वैल्यू कम हुई है उसको हम लोग बोलते हैं डेप्रीशिएशन। वैसे डेप्रीशिएशन का एक और नाम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कंजप्शन of fix capital. किसी भी तरीके से ध्यान रखना, अगर आपने ये पहली क्लास का फॉर्मूला याद नहीं किया तो किसी भी तरीके से क्लास आपको National Income जो है वो समझ नहीं आएगा, ध्यान रखना। मस्ट है कि ये फॉर्मूला याद रखना, ठीक है। और इसको नाम देते हैं असेट रिप्लेसमेंट कॉस्ट। ग्रॉस से नेट जाने के लिए माइनस डेप्रिसिएशन, नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस डेप्रिसिएशन। और डेप्रिसिएशन का दूसरा नाम क्या होता है? कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल और असेट रिप्लेसमेंट कॉस्ट। आप सबको पता है ना कि ग्रॉस बड़ा है तो बड़े से छोटे में जाने के लिए कुछ माइनस करना पड़ेगा और छोटे से बड़े में आने के लिए कुछ प्लस करना पड़ेगा। ओके, चलो नेक्स्ट, नेशनल से डोमेस्टिक में जाने के लिए, नेशनल से डोमेस्टिक में जाने के लिए माइनस एनएफआईए और डोमेस्टिक से नेशनल में आने के लिए प्लस एनएफआईए। प्लस डोमेस्टिक क्या होता है? मान लो ये इंडिया का मैप है, ठीक है, ये मैं इस तरह से बना देता हूँ, ये मान लो इंडिया का मैप है, तो इंडिया के मैप के अंदर जितना भी ये एरिया है, इंडिया के मैप के अंदर ये जितना भी एरिया है, इन सबको हम लोग क्या कहते हैं क्लास? इन सबको कहते हैं डोमेस्टिक। डोमेस्टिक मतलब इंडिया के मैप के अंदर ही जितनी भी चीज़ें हैं क्लास, वो सारी चीज़ें क्या हो गई? डोमेस्टिक हो गया, मैप के अंदर जो भी कुछ है। और इंडिया की जगह अमेरिका में भी है, रशिया में भी है, फ्रांस में भी है, चाइना में भी है, इटली में भी है, और हमारा जो एरिया वो ऑस्ट्रेलिया, अलग-अलग देशों में है। उन सब एरिया को कैलकुलेट कर देंगे तो वो क्या कहलाएगा? नेशनल। तो बड़ा कौन होता है? नेशनल। छोटा कौन है? डोमेस्टिक। तो नेशनल से डोमेस्टिक में जाने के लिए minus N F I A, domestic से नेशनल में आने के लिए plus N F I A. N F I A क्या होता है? Net factor income from abroad. N F I A जो है वो क्या है class? Net factor income from abroad. Net factor income from abroad, इसका फॉर्मूला होता है एनएफआईए का, N F I is equal to FIFA minus FITA. अच्छा, फीफा क्या होता है? Factor income from abroad. FITA क्या होता है? Factor income to abroad. मेरी बात को सुनना, ठीक है। ये इंडिया है और ये है यूएस, ठीक है। अब इंडिया से एक बंदा गया राम नाम का, राम चला गया यूएस में और इंडिया से कमा के ले आया दो लाख रुपए। प्लस इस दो लाख को आप पता है क्या नाम देते हैं? फीफा, यानी कि फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड। अच्छा, फैक्टर इनकम क्या होता है? जब कोई इंसान बाहर जाता है और काम करता है, काम करने के बाद जो इनकम आती है उसको बोलते हैं फैक्टर इनकम। जब कोई लेबर काम करता है और काम करके पैसे कमा के लेके आता है तो उसको क्या बोलते हैं? Factor income.
तो राम गया अमेरिका से पैसे कमा के इंडिया में लाके इंडिया में खर्च करता है क्योंकि उसका परिवार इंडिया में रहता है। क्लियर है क्लास? इसको बोलते हैं फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड। ठीक है, अब यूएस से एक आदमी आ गया अमेरिका से, मान लो डैनियल नाम का आदमी, डैनियल आ गया यूएस से इंडिया में, और वो डैनियल जो है यूएस से इंडिया में आकर, इंडिया में आया यूएस से, और वो एक लाख रुपए या डेढ़ लाख रुपए का इंडिया से पैसे लेकर अपने देश में चला गया। तो इसको हम क्या बोलेंगे? फीटा, यानी कि इंडिया ने, हम लोगों ने बाहर देश को इनकम दिया है, FITA, factor income to abroad. तो फीफा मतलब क्या होता है? फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड, और फीटा मतलब क्या होता है? Factor income to abroad. तो अगर मैं बोलूं कि इंडिया ने नेट कितना कमाया है बाहर से, N F I A, net हमने कितना कमाया बाहर से, तो हम बोलेंगे जी हमने कमाया तो दो लाख था, डेढ़ लाख दे दिया, तो नेट हमने जो कमाया वो पचास हज़ार कमाया है, जो नेट कमाया हमने वो पचास हज़ार कमाया। तो ये हो गया एन एफ आई ए, यानी कि net factor income from abroad, यानी कि फीफा माइनस फीटा। एन एफ आई ए यानी कि फीफा माइनस फीटा, जो इनकम हमने बाहर से कमाया है बाहर देश से उसको बोलते हैं फीफा, और जो हमने बाहर देश को दिया उसको बोलते हैं फीटा, और फीफा में से फीटा घटा देंगे तो क्लास आ जाएगा यहाँ पे एन एफ आई ए। क्लियर है? Net factor income from abroad, N F I A. Clear है यहाँ तक? अब आते हैं एम पी। क्लास एम पी क्या होता है? मार्केट प्राइस। किसी भी चीज़ की जो मार्केट प्राइस है, क्लियर है? नहीं, इसमें यूनिलैटरल ट्रांसफर जो है ना, वन साइडेड पेमेंट है। यूनिलैटरल ट्रांसफर जो होता है ना उसको बोलते हैं वन साइडेड पेमेंट, वो एक तरफा पेमेंट होता है और जिसके बदले कुछ नहीं मिला तो हम उसको काउंट नहीं करेंगे। Unilateral gift donation charity count नहीं करेंगे, जो लोग काम करके पैसा लेके आते हैं उनको काउंट करेंगे बस, ठीक है। अच्छा, अब मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट में जाने के लिए माइनस करेंगे एनआईटी। किसी भी दुकान का जो मार्केट प्राइस है वो ज़्यादा होता है क्लास और कॉस्ट कम होता है, तो एमपी से एफसी में जाने के लिए माइनस एनआईटी और एफसी से एमपी में आने के लिए प्लस एनआईटी। क्लियर है? एमपी से एफसी में जाने के लिए माइनस एनआईटी और एफसी से एमपी में आने के लिए प्लस एनआईटी। एनआईटी का मतलब होता है नेट इनडायरेक्ट टैक्स। नेट, आपको ये तीन फॉर्मूले बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, ध्यान रखना। इनडायरेक्ट टैक्स में से क्या माइनस कर देंगे? सब्सिडीज, तो हमारे पास आ जाएगा एनआईटी, नेट इनडायरेक्ट टैक्स यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स लेस सब्सिडीज। अब इनडायरेक्ट टैक्स कौन कौन से होते हैं क्लास? जो टैक्स हम लोग इनडायरेक्टली सरकार को पे करते हैं। लाइक हम डोमिनोज पे गए, हमने पिज्ज़ा खाया, तो हम सरकार को टैक्स जो दे रहे हैं, हम डायरेक्टली सरकार को नहीं दे रहे, हम दे रहे हैं पिज़्ज़ा वालों को, और पिज़्ज़ा वाले दे रहे हैं किसको? सरकार को। इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। तो इसके अंदर बेसिकली दो टैक्स आपको याद रखने, लाइक एक पहला गुड्स एंड सर्विस टैक्स है जीएसटी, दूसरा होता है custom duty. Plus custom duty को हम लोग क्या बोलते हैं? Import duty. Custom duty मतलब क्या होता है class? Import duty. Custom duty मतलब होता है इंपोर्ट ड्यूटी, तो इसको बोलते हैं क्लास हम लोग इनडायरेक्ट टैक्स। तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स और कस्टम ड्यूटी ये दोनों हमारे लिए कौन से टैक्स होते हैं? Indirect tax.
आगे बात समझ, जब हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं ना तो हमें सरकार को टैक्स देना पड़ता है, जिसको हम लोग बोलते हैं इंपोर्ट ड्यूटी। सब्सिडीज क्या होता है class? Old age pension, scholarship, जो स्कॉलरशिप मिलती है ना बच्चों को पढ़ाई में, और एक होता है अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस, बेरोजगारी भत्ता जो सरकार देती है बेरोजगार लोगों को, तो ये अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस, ये तीनों के तीनों क्या कहलाई जाती हैं? सब्सिडीज। तो इनडायरेक्ट टैक्स और सब्सिडी में से माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा नेट इनडायरेक्ट टैक्स। तो ये बेसिक फॉर्मूला है, बहुत अच्छे से इन सारे फॉर्मूलों को आपने अच्छे से लर्न करना है, ध्यान रखना। मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, मेरे साथ साथ जरा सब लोग रिपीट करते चलो। ग्रॉस से नेट जाने के लिए क्लास माइनस डेप, और नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस डेप। ग्रॉस से नेट माइनस डेप और नेट से ग्रॉस प्लस डेप। नेशनल से डोमेस्टिक माइनस एनएफआईए और डोमेस्टिक से नेशनल प्लस एनएफआईए। एमपी से एफसी माइनस एनआईटी और एफसी से एमपी प्लस एनआईटी। अच्छे से लिख लो कॉपी में, अच्छे से याद कर लो और हम इसके सवाल बनाएंगे। अगर आपको ये नहीं याद हुआ, ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम आएगी अगर आपको ये चीज़ याद नहीं हुई तो। क्लियर है यहाँ तक? अब सुनो, डेप का दूसरा नाम क्या है बताओ? Consumption of fix capital. NFIA का, एनएफआईए का फॉर्मूला फीफा माइनस फीटा। डेप का एक और नाम भी है असेट रिप्लेसमेंट कॉस्ट, और एनआईटी का IT minus subsidy. Indirect tax कौन कौन से होते हैं क्लास? अगर नहीं दिया होगा इनडायरेक्ट टैक्स तो आप जीएसटी और कस्टम ड्यूटी लोगे, और सब्सिडीज अगर नहीं दी है तो ओल्ड एज पेंशन, स्कॉलरशिप और अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस ये लोगे आप। तो ये हो गया पूरा का पूरा National Income के बेसिक फॉर्मूले। अगले हेडिंग डालो फटाफट। नेक्स्ट हेडिंग है कंपोनेंट्स ऑफ National Income. अगली हेडिंग है, बिल्कुल बहुत अच्छे से फॉर्मूले लर्न कर लेना क्लास, ध्यान रखना। नेक्स्ट हेडिंग है कंपोनेंट्स ऑफ National Income. अब National Income के कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं, तो मैं आपको आठ कंपोनेंट लिख के दे रहा हूँ, इनका फुल फॉर्म बस याद रखना, इनको पढ़ते कैसे हैं। GDP MP, GDP FC, NDP MP, NDP FC, GNP MP, GNP FC, NNP MP, NNP FC. चलो एक एक करके हम सारी चीज़ों को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनना। जो हमारा ये पहला अल्फ़ाबेट होगा, ये जो हमारा पहला अल्फ़ाबेट होगा, या तो वो ग्रॉस होगा या तो वो नेट होगा। ठीक है क्लास? जो हमारा पहला अल्फ़ाबेट होगा या तो वो ग्रॉस होगा या तो वो नेट होगा। अगर सर जी से शुरू है तो ग्रॉस होगा और नेट से शुरू है तो नेट होगा।
तो ये क्या है? ग्रॉस, ये क्या है? नेट, ये क्या है? ग्रॉस, ये क्या है? नेट, ये क्या है? ग्रॉस, नेट, ग्रॉस और नेट। दूसरा अल्फ़ाबेट जो होगा या तो वो डोमेस्टिक होगा या तो वो नेशनल होगा। तो डी है तो डोमेस्टिक होगा, एन है तो नेशनल होगा। Like D domestic, D domestic, N national, N national, D domestic, D domestic, N national, N national. तो यहाँ पे जो पहला एन है वो नेट है, दूसरा एन जो है वो नेशनल है। जो ये पी है ना क्लास, ये जो पी लिखा हुआ है, पी से आप ध्यान रखना हमेशा पी का मतलब होता है प्रोडक्ट, देश में जो सामान बना है उसको बोलते हैं प्रोडक्ट। और एमपी मतलब मार्केट प्राइस और एफसी मतलब फैक्टर कॉस्ट। तो मेरे साथ साथ पढ़ो क्या लिखा हुआ है पहला component, gross domestic product at market price, GDP MP, यानी gross domestic product at market price. और ये क्या है? Gross domestic product at factor cost. चलो अगला पढ़ो मेरे साथ साथ, net domestic product at market price, ये net domestic product at factor cost, ये gross national product at market price, gross national, पहला एन नेट होता है ना, दूसरा एन नेशनल है, national product at factor cost, net national product at market price, net national product at factor cost. Clear है? अब सर जीडीपी एमपी होता क्या है, ये जीडीपी एमपी का मतलब क्या है? ग्रॉस का मतलब तो इंक्लूसिव डेप्रिसिएशन होता है, और हमारे देश का जो मैप है, इंडिया का जो मैप है, मानचित्र जो है, डोमेस्टिक टेरिटरी इंडिया का जो मैप है, उस मैप के अंदर जितना भी सामान बना है सुई से लेके जहाज तक, वो सारा का सारा आता है जीडीपी एमपी, यानी gross domestic product at मतलब मार्केट प्राइस। तो मार्केट प्राइस कितनी है, जो भी सामान बन रहा है सुई से लेके जहाज तक का देश के अंदर, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, उसकी मार्केट प्राइस कितनी है, that is called gross domestic product at market price. Okay, तो ये हो गया जीडीपी एमपी। अब मेरी बात को समझना, जब भी मैं बोलूँ National Income, जब भी मैं बोलूँ National Income, तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए? National Income मतलब एनएनपीएफसी। ध्यान रखना, जब भी मैं बोलता हूँ National Income, तो National Income का मतलब क्या होता है? एनएनपीएफसी। एनएनपीएफसी का मतलब क्या है class? National income. National income का मतलब है एनएनपीएफसी, यानी कि net national product at factor cost, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? National income. और ये जो एनडीपीएफसी है ना क्लास, इसको हम लोग बोलते हैं डोमेस्टिक इनकम।
देखो जब भी मैं बोलूँगा National Income तो बोलोगे एनएनपीएफसी, दिमाग में क्या आएगा? National income NNPFC. Class देखो देश की जो इनकम है ना वो हमेशा कॉस्ट पे ही कैलकुलेट की जाती है। बात को समझना, कोई सामान अगर सौ रुपए का बन रहा है तो उसने सौ रुपए की ही इनकम जनरेट की है। अगर मैं एक फर्नीचर सौ रुपए का बनाता हूँ तो मैंने लकड़ी खरीदी किसी से किसी से बीस रुपए की, तो वो बीस रुपए की इनकम क्रिएट हो रही है। फिर मैंने तीस रुपए का किसी से क्लास लेबर लिया तो वो तीस रुपए की इनकम जनरेट हो रही है। और उसी मैं बता दूं क्लास आपको कॉस्ट चैप्टर में इलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा, उसी के अंदर आपका एक कंपोनेंट प्रॉफिट का भी जुड़ा होता है। Cost is the payment made to factor of production. Land पे हम लोग रेंट पे करते हैं, लेबर को वेजेस पे करते हैं, कैपिटल पे इंटरेस्ट पे करते हैं, और नॉर्मल प्रॉफिट हम देते हैं एंटरप्रेन्योरशिप पे, यानी कि जो मालिक होता है वो, तो वो सारा कॉस्ट के अंदर ऑलरेडी एक मिनिमम कंपोनेंट गिवन है। अब कोई आगे जाकर उसे चार हज़ार का पाँच हज़ार का बेच रहा है तो हम उसको काउंट नहीं करेंगे। जो पहली इनकम होगी हमारी National Income, ध्यान रखना National Income हमेशा रेजिडेंट की होगी, रेजिडेंट यानी हमारे देश के निवासी, और वो कॉस्ट पे होगी। बाकी जब थ्योरी पढ़ाऊंगा आपको डिटेल में तब एक बार और क्लियर करवा दूंगा। तो बच्चों National Income मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया कि National Income में इधर नेशनल आता है इधर डोमेस्टिक आता है। बड़ा कौन है? नेशनल। मेरा एक सवाल, क्या हमेशा नेशनल बड़ा होगा? ट्रू फॉल्स में एक बार पूछा गया था एग्जामिनेशन में, क्या नेशनल हमेशा बड़ा होता है या ट्रू और फॉल्स? नेशनल हमेशा बड़ा होता है, ट्रू और फॉल्स? नहीं। प्लस नेशनल प्रोडक्ट हमेशा बड़ा नहीं होगा। अगर मान लो फीफा हमारा पचास है और फीटा हमारा सत्तर है, यानी कि फैक्टर इनकम जो आपने बाहर से कमाया है वो पचास रुपये है और जो इनकम आपने बाहर वालों को दिया है वो सत्तर रुपये है, तो जो नेट इनकम है वो माइनस ट्वेंटी है। बात को समझना। देखो डोमेस्टिक इनकम का मतलब क्या होता है कि सिर्फ इंडिया इंडिया से कितना पैसा कमाया, लेकिन National Income का मतलब क्या है? अमेरिका से, रशिया से, चाइना से, बांग्लादेश से, पाकिस्तान से या ऑस्ट्रेलिया से, या आपने बाहर किसी देश है केनिया से, उनसे कितना पैसा कमाया वो नेशनल है। तो नेशनल हमेशा बड़ा है, क्यों? इसमें बाहर की इनकम भी आती है। लेकिन अगर बाहर की इनकम फिगर माइनस में है तो, तो हमारा नेशनल कम हो जाएगा ना, फिर डोमेस्टिक बड़ा हो जाएगा। सर बाहर की इनकम माइनस कैसे समझे नहीं? मान लो कि आपने बाहर से इनकम कमाया पचास, लेकिन बाहर वालों ने आपसे इनकम कमा लिया एक सौ अस्सी, तो आपका क्लास बाहर से माइनस जो इनकम आपने नेट कमाया तो वो माइनस वन थर्टी हो गया ना, तो आपका नेशनल छोटा हो जाएगा, ध्यान रखना। और नेशनल में और डोमेस्टिक में जो डिफरेंस है वो किसका है? हमेशा एनएफआईए का। तो यहाँ पे वही है कि एन देखो net domestic product, net national product, तो दोनों में डिफरेंस किसका है? डोमेस्टिक और नेशनल, यानी कि जो दोनों का डिफरेंस है, जो दोनों का डिफरेंस है वो क्या है? एनएफआईए।
तो डोमेस्टिक इनकम और National Income दोनों का जो डिफरेंस है वो क्या है, एनएफआईए, यानी कि net factor income from abroad. ये दोनों का डिफरेंस जो है वो एनएफआईए है। और एनएफआईए प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, एनएफआईए जीरो भी हो सकता है। और एनएफआईए जो है वो किसके अंदर होता है, नेशनल में, डोमेस्टिक में नहीं होता। पर हमेशा नेशनल बड़ा होगा ये नहीं है स्टेटमेंट सही। अगर एनएफआईए कभी माइनस में चला गया तो उस समय डोमेस्टिक बड़ा हो जाएगा और नेशनल क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक बच्चों? देखो मैं एन आपको एग्जांपल समझा देता हूँ। एनएफआईए का जो फॉर्मूला है वो है फीफा माइनस फीटा, ठीक है। तो फीफा मतलब होता है फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड और फीटा मतलब होता है फैक्टर इनकम टू अब्रॉड। मान लो इंडिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके फादर या मदर विदेश में रहते हैं और वहाँ से कमा के आपको इंडिया में खर्च करते हैं, तो उसको बोलते हैं फैक्टर की इनकम फ्रॉम अब्रॉड। फ्रॉम मतलब से, विदेश से इनकम आई है। अब्रॉड मतलब क्या होता है, विदेश। इंडिया को छोड़कर पूरा वर्ल्ड जो है वो अब्रॉड है, विदेश से इनकम आई है। और टू का मतलब को, कि आपने विदेश को इनकम दी है, समझ रहे हो बात को, आपने विदेश को इनकम दी है। तो फीफा माइनस फीटा करेंगे तो हमारे पास जो आएगा वो आएगा net factor income from abroad. Okay, NFI यानी net factor income from abroad. Done है क्लास यहाँ तक। तो ये हो गया आपका एनएफआईए यानी कि net factor income from abroad. चलो ये तो आपने सारा अब कर लिया। अब हम देखते हैं क्वेश्चन को करना कैसे है। तो मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेता हूँ और हम उस क्वेश्चन को करना स्टार्ट कर देते हैं। सब लोग कॉपी निकाल लो और मेरे से अच्छे से समझो कि इसके एग्जाम्पल से क्वेश्चन कैसे करते हैं, ठीक है। चलो लेट्स गेट स्टार्टेड, क्वेश्चन करते हैं। तो मेरा पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, आ, साथ भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, अगर कोई दिक्कत परेशानी आप चैट पे पूछ सकते हो। कैलकुलेट, क्वेश्चन करते हैं यहाँ पे, कैलकुलेट, चैट पे पूछ लो क्लास अगर कोई डाउट है तो। Calculate national income, calculate national income, clear है यहाँ तक? आपको National Income कैलकुलेट, कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट National Income. अच्छा, जब भी मैं बोलता हूँ National Income, जब भी मैं बोलता हूँ क्लास National Income, तो आम, आपके दिमाग में क्या आएगा, NNPFC, net national product at factor cost, NNPFC net national product at factor cost, ठीक है।
नहीं नहीं, बाकियों को कुछ नहीं बोलते बच्चों, ध्यान रखना, बाकियों को कुछ नहीं बोलते। डोमेस्टिक इनकम है उसको एनडीपीएफसी बोलते हैं, National Income है बाकी सब, बाकी तो वही है, बाकी तो वही है क्लास। मतलब देखो सबके तो नाम सेम है, लेकिन जब भी मैं डोमेस्टिक इनकम की बात करूंगा वो कौन सा कंपोनेंट होगा, वो एनडीपीएफसी होगा। क्लियर है क्लास यहाँ तक? और ये जब भी मैं बात करूँ National Income तो वो एनएनपीएफसी, इनका कोई क्लास नाम नहीं है, बस एनडीपीएफसी और एनएनपीएफसी ये दो है, ठीक है। National Income आपको निकालना है और मैं कुछ कंपोनेंट गिवन दे रहा हूँ। सबसे पहले मैंने जीडीपी एमपी दे दिया चार हज़ार, जीडीपी एमपी है चार हज़ार और सारे फिगर है वन लाख करोड़ में, ठीक है। Consumption of fix capital, question में देखो कैसे निकालना है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास ये सब क्वेश्चन। वन वन मार्क के कैसे क्वेश्चन आते हैं मैं वो भी बताऊंगा आपको आज। जीडीपी एमपी है चार हज़ार, कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल है मान लेते हैं पचास, और नेट इनडायरेक्ट टैक्स है दो सौ सत्तर, ये पाँच सौ ले लो, दो सौ सत्तर, सब्सिडीज है सेवेंटी, सब्सिडीज है सेवेंटी, और net factor income from abroad है एक सौ अस्सी, ठीक है। चलो अब, अब, अब क्या करना है हम लोगों को, National Income निकालना है। तो मेरी बात ध्यान से समझना कि कैसे हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। सब बच्चे मेरी बात ध्यान से सुनो। हमें जो भी कैलकुलेट करना है उसको रखेंगे लेफ्ट हैंड साइड, सुनते जाना अच्छे से। हमें जो भी कैलकुलेट करना है उसको रखेंगे लेफ्ट हैंड साइड। तो निकालना क्या है, National Income. तो National Income को रखेंगे लेफ्ट हैंड साइड, और जो गिवन है वो क्या है, जीडीपी एमपी, तो उसको रख देंगे राइट हैंड साइड। तो जो हमें कैलकुलेट करना है वो लेफ्ट हैंड साइड, जो हमें गिवन दे रखा है वो राइट हैंड साइड। अब घड़ी की तरह चलना है क्लॉकवाइज, घड़ी की तरह, लाइक ग्रॉस से नेट में, घड़ी की तरह बिल्कुल ऐसे ऐसे, ठीक है, ग्रॉस से नेट में। जरा फॉर्मूले पे आते हैं, ये रहा फॉर्मूला, सॉरी ये रहा। प्लस ग्रॉस से नेट में जाने के लिए क्या किया था हमने, माइनस डेप्रिसिएशन, तो यहाँ कर देंगे माइनस डेप्रिसिएशन। बच्चों इसमें ना अड़तालीस फॉर्मूले बनते हैं, अड़तालीस फॉर्मूले ऐसे, लेकिन मैं आपको एक भी फॉर्मूला नहीं कराऊंगा, देखो ऐसे ही कर लोगे आप। डोमेस्टिक से नेशनल में, है ना, तो आ जाओ फॉर्मूला पे, ये फॉर्मूला तो आप याद कर लोगे। ये रहा डोमेस्टिक, डोमेस्टिक से नेशनल में प्लस एन एफ आई है, Plus N F I है। अगला क्या है, पीपी। भाई देखो प्रोडक्ट और प्रोडक्ट तो सेम है ना, प्रोडक्ट और प्रोडक्ट तो सेम है, तो पी से पी में कुछ नहीं करना है, है ना। एमपी से एफसी में जाने के लिए क्या करते हैं, माइनस एन आई टी। आप फॉर्मूला चेक कर लो, एमपी से एफ से माइनस एन आई टी। तो बच्चों देखो ये बन गया फॉर्मूला। आपको टीचर ना ये फॉर्मूले देंगे याद करने के लिए कि भाई फॉर्मूले याद करो, लेकिन नहीं, आपको याद कुछ नहीं करना, आपको बस वो शुरू के तीन फॉर्मूले जो लिखवाए थे ना वो याद करना है, और ये हो गया लो आपका कंप्लीट पूरा का पूरा। तो ग्रॉस से नेट जाने के लिए क्या करना है, ये सब चीज़ बेसिक चीज़ें हैं, ये तो आपको पता ही है, तो ये बन गया फॉर्मूला। अब हमें क्या करना है क्लास, पुट करना है बस। चलो खुशी का आंसर आ भी गया, वेरी गुड। बाकी सब लोग भी आंसर निकालो। जीडीपी एमपी है चार हज़ार माइनस डेप्रिसिएशन जो है वो कितना है क्लास, वो पाँच सौ आ गया। सब लोग फटाफट आंसर मुझसे पहले करके देखो, लेकिन देखो गलती आप जल्दीबाजी बिल्कुल मत करना, जल्दीबाजी बिल्कुल मत करना, आंसर अभी मैच कर लो, गल-, जल्दीबाजी में गलत हो जाएगा। डेप्रिसिएशन कितना है क्लास, डेप्रिसिएशन आपको देखा है पाँच सौ। सब बच्चे मुझे बताओ नेट फैक्टर इनकम कितना है, एक सौ अस्सी है, और माइनस एन आई टी। बच्चों मुझे सिर्फ इतना बताओ, एन आई टी दो सौ सत्तर लेना है या सत-, दो सौ लेना है? मुझे बताओ एन आई टी दो सौ सत्तर लेना है या दो सौ लेना है? कम ऑन फटाफट आंसर दो। एन आई टी दो सौ सत्तर लेना है या दो सौ लेना है? साध्वी मिस्टेक है आपका, नव्या सही है बिल्कुल, अंकित गलत है, सौरभ सही है, सुमाइला वेरी गुड, परवेश सही है, तनिष सही है, ठीक है, नेहा भाटी सही है, रवि रंजन गलत है, दिव्यांशु रावत गलत है, नकुल आपका सही है, शशांक सही है, ठीक है, ठीक है खुशी वेरी गुड। मेरी बात आप सब लोग ध्यान से सुनो। मैंने आपको क्या बताया था थोड़ी देर पहले क्लास, मैंने बताया था एनआईटी का जो फॉर्मूला है, देखो गलती कभी भी फॉर्मूले में होगी ही नहीं। मैं पहले ही बच्चों आप लोगों को बता रहा हूं, आप सबकी सबसे बड़ी कमी पता है क्या है, आप कभी भी क्वेश्चन को इंपॉर्टेंस नहीं देते, आप आंसर को इंपॉर्टेंस देते हो। आप हमेशा आंसर जल्दी निकालने के चक्कर में और क्वेश्चन गलत कर देते हो, पहली बात। और दूसरी बात, आप आंसर के पीछे मत पड़ो यार, आप आंसर के पीछे मत पड़ो, आप क्वेश्चन को अच्छे से करो। आप मुझे बताओ एनआईटी का फॉर्मूला आईटी माइनस सब्सिडी, जब मेरे को यही दो सौ सत्तर दिया हुआ है तो मैं इन दोनों को क्यों लूं, आप मुझे बताओ। साध्वी आप कनेक्ट कर पा रहे हो, उम्मीद करता हूं समझ आ रहा होगा। जब मुझे दो सौ सत्तर एनआईटी दिया हुआ है, ये क्या दिया है, एक चेक करना जरा क्या दिया है, नेट इनडायरेक्ट टैक्स। अगर ये नेट नहीं लिखा होता, अगर ये नेट नहीं लिखा होता ना, मैं दो सौ ही लेता। तो आप ना क्वेश्चन को ढंग से पढ़ा करो, यही मिस्टेक होती है आप लोगों की। तो ध्यान रखना, मैं लिखूंगा यहाँ पे दो सौ सत्तर। तो अब जरा मैं सॉल्व करूंगा, आंसर कितना आ रहा है जरा सब लोग मुझे बता दो। अब बताओ सब लोग आंसर कितना आ रहा है। क्वेश्चन को ढंग से पढ़ा करो, अभी शुरुआत है, बिल्कुल जल्दीबाजी नहीं करोगे आप, समझ रहे हो बात को।
अच्छा N F I A class एक सेकंड, ये 500 मैंने दो बार लिख दिया क्या? हाँ अब ठीक है, ये हो गया माइनस पाँच सौ प्लस, ये मैंने शायद दो बार लिख दिया था, तो माइनस पाँच सौ, तो ये आएगा पैं चार हज़ार में से पाँच सौ घटा दोगे तो आएगा पैंतीस सौ, प्लस कर दोगे आप एक सौ अस्सी और माइनस कर दोगे दो सौ सत्तर, चौंतीस दस। जिनका सही था क्लास, वेरी गुड, बिल्कुल अच्छी शुरुआत है। अक्षत सही करो यार, शशांक सही आ रहा है आपका, निखिल सही आ रहा है, प्रणव आपका सही है, सौरभ ठीक है, कोमल वो मैंने मिस्टेक से लिख दिया, दैट वाज माय मिस्टेक, ठीक है, निखिल वेरी गुड, अर्श सही आ रहा है, तो अभी सबका जो है बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये आ गया चौंतीस दस, ठीक है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन करके देता हूँ और आप लोग आंसर करो, आगे बात समझ, ठीक है शिवम बिल्कुल सही है आपका, वेरी गुड, ठीक है, रवि करेक्ट है और इवन सबका सही है बहुत अच्छे से। चलो यस जो है आपका भी ठीक है। चलो अब समझ गए। अच्छा करना क्या है, जो कैलकुलेट करना है उसको लेफ्ट हैंड साइड, जो गिवन है उसको राइट हैंड साइड, ओके। चलो अब जरा एक बार क्वेश्चन जल्दी से फटाफट, क्वेश्चन नंबर देखो वन तो चलो मैं आपको होमवर्क दे दूंगा, आप फटाफट इस पे आ जाओ टू, सब लोग कम टू क्वेश्चन नंबर सेकंड, जल्दी से आ जाओ, एक मिनट का टाइम दे रहा हूँ, एनडीपीएफसी निकालना है, आइटम ही दे रखा है, फटाफट जल्दी से आंसर करो, पहले का आंसर इतना है, दूसरे का आंसर इतना है, चलो जल्दी से लग जाओ फटाफट काम पे, करो फटाफट, देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन देगा। You have to calculate NDPFC, तो एनडीपीएफसी निकालना है, करते चलो, आप मेरी बात को मत सुनो, करते चलो। जीएनपी एमपी दिया हुआ है, ग्रॉस से नेट माइनस डेप्ट, नेशनल से डोमेस्टिक माइनस एनएफआईए, एमपी से एफसी माइनस एनआईटी।
तो आंसर आने स्टार्ट हो गए। 178। दिव्यांशु शायद आपकी टाइपिंग मिस्टेक होगी, एक बार चेक कर लो। चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। जीएनपी एमपी मेरे पास है 200, डेप्रीशिएशन मेरे पास है दस रुपये, net factor income from abroad है माइनस का चार, और नेट इनडायरेक्ट टैक्स देखो अब देखो देखो जिन्होंने पिछले बार गलती की थी जरा आप देखो, क्या मुझे नेट दिया हुआ है? नहीं, तो मैं आईटी में से सब्सिडी को घटा दूंगा। अगर मुझे नेट नहीं दिया है तो मैं आईटी में सब्सिडी घटा दूंगा। और मुझे लगता है कि इस सिचुएशन में जो ज़्यादातर गलती होंगी बच्चों की वो यहाँ पे होंगी। बताओ क्या मैं सही बोल रहा हूँ? यहाँ पे गलती हो सकती है। एनएफआईए माइनस में दिया हुआ है तो माइनस माइनस क्या कर दोगे आप? प्लस कर दोगे। तो आप सॉल्व करोगे जब इसे 200 माइनस दस एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे में से अगर आप चार जोड़ोगे तो आएगा 194, और 194 से अगर आप 16 घटा दोगे तो आएगा 178। तो मेरे हिसाब से 178 जो है वो करेक्ट आंसर है, जो हमारा आंसर आ गया। सबका आंसर आ गया, एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जिसका आंसर गलत आए। परवेज ठीक करो, 174 आ रहा है, 174 आ रहा है परवेज, यहाँ पे आपने मिस्टेक किया होगा। जिनका भी मिस्टेक होगा, मुझे पता है ना कि आप गलती कहाँ करोगे, यहाँ पे इसको ठीक करो, गलती यहीं पे होगी आपकी। 174 आंसर आएगा, ध्यान रखना, ठीक है। चलो रवि वेरी गुड भाई, जल्दी ठीक करो। सुमाइला एनडीपी एफसी ठीक करो, 170 कैसे आ गया, 174 आ रहा है। एनएफआईए का फिगर देखो ना, माइनस में दे रखा है। Net factor income from abroad जो दिया हुआ है वो माइनस का दिया हुआ है, चेक करो, ठीक है। चलो अब आते हैं जरा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ नयन भाई आपका सही है, डोंट वरी, ठीक है। चलो अब आ, इसके दूसरे पार्ट पे आते हैं जरा। चलो सेकंड पार्ट मेरे साथ साथ बना लो यहीं पे ही, सेकंड पार्ट जो है वो देख लो सब लोग, ठीक है। आ, आपको निकालना क्या है, चेक करो यहाँ पे, आपको निकालना है एनएनपी एफसी। क्या निकालना है? एनएनपी एफसी। तो जो निकालना है वो लेफ्ट हैंड साइड, जो दे रखा है वो राइट हैंड साइड। अब देखो यहाँ पे बच्चों मैं आपको एक ट्रिक समझाता हूँ, अच्छे से देखना जरा। यहाँ पे एक चीज़ सिखाता हूँ, देखो यहाँ पे इसको मैं हटा देता हूँ इस सब चीज़ों को। अब मैं आपको एक ट्रिक दिखा रहा हूँ, जरा ध्यान से समझना। देखो मुझे निकालना क्या है मुझे बताओ जरा।
N N P F C और गिवन क्या है? G N P M P. Given क्या है? G N P M P. Gross से नेट जाने के लिए minus depreciation. N P N P same है, एम पी से एफ सी में जाने के लिए माइनस एन आई टी। तो ये मेरे को 200 दे रखा है, डेप्रिसिएशन मुझे इस क्वेश्चन में 10 दे रखा है, ठीक है, 10, और एन आई टी मुझे दे रखा है, अ, 16, मतलब इंडिया टैक्स माइनस सब्सिडी, तो 20 में से 4, तो मैं 200 में से घटा दूंगा कितना, 10, और घटा दूंगा 16, तो 174 आ गया मेरा आंसर। खत्म बात, सबका आ चुका है ना 174 यहाँ पे। अब मेरी बात सुनना, अगर, अगर क्लास कोई बच्चा इसी N N P F C को, सबसे पहले आपने N D P F C निकाला था ना, सबसे पहले आपने N D P F C निकाला था, कितना आ रहा था वो N D P F C का आंसर बताओ सब लोग, 178। क्लियर है यहाँ तक? हाँ दिव्यांशु, जो सेम होता है उसको नहीं लिखते, ठीक है। तो, अ, एन, जो N N P F C है, एक सेकंड, एन डी पी है ये, ठीक है। तो जो N D P F C आपने शुरू में निकाला, ये, ये जो निकाला आपने, आप चाहो ना तो इससे भी अगला आंसर निकाल सकते हो। डोमेस्टिक से नेशनल जाएंगे प्लस एन एफ आई ए। तो आप मुझे बताओ एन एफ आई ए आपको कितना दिया हुआ, माइनस का 4 दिया हुआ है ना एन एफ आई ए, तो आ गया 174। तो यानी कि आपके पास अगर कोई भी एक कंपोनेंट गिवन है तो आप उस एक कंपोनेंट से कोई भी दूसरा कंपोनेंट निकाल सकते हो। अगर आपके पास एक कंपोनेंट गिवन है तो आप उससे कोई भी दूसरा कंपोनेंट आप आराम से कैलकुलेट कर सकते हो। एक कंपोनेंट दिया हुआ है, उसकी मदद से आप दूसरा कंपोनेंट इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत परेशानी बताओ यहाँ पे, एनी डाउट कर लो फटाफट इसको। कुछ भी, रवि रंजन आपका आंसर देखना सेम ही आ रहा होगा, है ना। चलो अब फाइनली एक क्वेश्चन और मैं यहाँ पे करा रहा हूँ, फोर्थ क्वेश्चन, और फिर थर्ड क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे दूंगा। आप थर्ड क्वेश्चन का नोट्स तो हैं ही आपके पास, तो स्क्रीनशॉट ले लो थर्ड क्वेश्चन का। ये थर्ड क्वेश्चन आपका होमवर्क हो जाएगा, ठीक है। और हम अभी इस फोर्थ क्वेश्चन को ख़त्म करेंगे, ओके। चलो सब लोग आ जाओ फटाफट, थोड़ा सा आप शुरुआत करो, टच दो क्वेश्चन को, फिर मैं कराऊंगा। जब तक आप खुद नहीं करोगे ना, सारा मैं कराऊंगा, आप सीख नहीं पाओगे। तो मैं डाउट लेता हूँ, आप फटाफट इसको सॉल्व करो सब लोग, ठीक है। प्रेजेंटेशन बिल्कुल यही रहेगा जो मैं करा रहा हूँ, नव्या प्रेजेंटेशन बिल्कुल सेम है, डोंट वरी, ठीक है। चलो जल्दी से सब लोग करो, फिर मैं आपको एक 1 मार्क का क्वेश्चन पूछूंगा और आप मुझे बताओगे कि वो कौन सा सही है, ठीक है। चलो फटाफट, शुरू करो। जीएनपी एफसी आपको निकालना है, एनएनपी एफसी जो है वो आपको क्लास दे रखा है, आपको जो दे, दे रखा है वो एनएनपी एफसी है, आपको जो निकालना है वो जीएनपी एफसी है। क्लियर है यहाँ तक? 260 आ गया, वेरी, जिनका 260 आ गया वेट नहीं करो, अगला चालू करो। जिनका 260 आ गया, सबसे पहले खुशी का आया है, खुशी वेरी गुड, फिर Sadhvi, Nakul, Komal, Shashank, Tanish, very good. Answer मैंने दिए रखा है आपको, आपको परफेक्ट होना है। आप सब लोग खुद से प्रॉमिस करो कि भाई National Income कुछ आए चाहे ना आए, अभी National Income पे पूरा फोकस रहना चाहिए, National Income जरूर आना चाहिए। खुशबू, निखिल, आंचल वेरी गुड, रवि रंजन आ गया दोनों वेरी गुड। सब लोग फटाफट जल्दी से कर लो, जल्दी से सब लोग कर लो। आपने बनाना चालू कर दिया है, थोड़ा सा साइड में जगह ले रहा हूँ क्लास, देख लेना एक बार। मुझे निकालना है जीएनपीएफसी और मुझे दिया हुआ है एनएनपीएफसी, क्योंकि मैंने क्या कहा था, जब भी मैं बोलूँगा तो National Income का मतलब एनएनपीएफसी। एक बात और सब लोग ध्यान सुन लो, अगली क्लास में बैठने से पहले, अगली क्लास में बैठने से पहले इस बात का सब लोग अच्छे से ध्यान रख लेना, अगली क्लास में बैठने से पहले, कि सारे फॉर्मूले आपके ब्लड में होने चाहिए, खून के अंदर। यानी देखो ऐसे ग्रॉस से नेट माइनस डेप्ट, नेट से gross plus dept, national domestic minus NFI, domestic से नेशनल प्लस एनएफआई है, एमपी से एफसी माइनस एनआईटी, एफसी से एमपी प्लस एनआईटी। डेप्ट का दूसरा नाम consumption of fixed capital asset replacement cost, NFI है फीफा माइनस फीटा। क्या हमेशा डोमेस्टिक बड़ा होगा या नेशनल बड़ा होगा? नहीं, कोई भी बड़ा छोटा हो सकता है, जनरली नेशनल बड़ा होता है, ठीक है। एमपी से एफसी में minus NIT plus NIT, NIT का फॉर्मूला आईटी माइनस सब्सिडीज, और आईटी जो है वो जीएसटी और कस्टम ड्यूटी है। ध्यान से सुनना मेरी बात, कस्टम ड्यूटी यानी import duty. Corporate tax is a direct tax, corporate tax is a direct tax, income tax is a direct tax, तो वो इनडायरेक्ट टैक्स नहीं है। Old age pension, scholarship, unemployment allowances, ये सब सब्सिडीज है। फटाफट करते हैं, नेट से इसमें डेप को प्लस करेंगे, नेशनल से नेशनल सेम है, पी से पी से, अरे लो, अरे यार इस क्वेश्चन में तो कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, लड्डू था ये तो, हो गया 260। अच्छा अब मुझे दूसरा निकालना है, क्या निकालना है मुझे? एनडीपी एमपी। बच्चों मेरी बात सुनो, मैं एनडीपी एमपी को एनएनपी एफसी से भी निकाल सकता हूँ और, और, और जीएनपी एफसी से भी निकाल सकता हूँ, मेरी मर्जी। बच्चों आप दोनों से निकाल के देखना, शुरू में आप सीख रहे हो, आप दोनों से निकाल के देखना, आंसर दोनों से ही सेम आएगा। क्लियर है यहाँ तक?
देखो नव्या, ट्रांसफर इनकम क्या होता है और फैक्टर इनकम क्या होता है, ये सब मैं धीरे धीरे समझाऊंगा, डोंट वरी, थ्योरी में सब कराऊंगा। एक बार मैं चैप्टर खत्म कर दूँ ना, फिर आप मुझे पूछना, कोई डाउट नहीं रहेगा। फ्री की इनकम को ट्रांसफर इनकम बोलते हैं, क्लियर है? फ्री की इनकम जो आती है, सो डोंट वरी, सब मैं कराऊंगा। इनडायरेक्ट टैक्स जो है, इनडायरेक्ट टैक्स में बिल्कुल इंपोर्ट ड्यूटी ऐड करेंगे, क्योंकि import duty is a indirect tax और GST is also indirect tax, तो हम इन दोनों को ऐड करेंगे, ठीक है। चलो करके देखते हैं। यहाँ पे एन से एन सेम है, यहाँ पे आएगा माइनस एन एफ आई है, एफ सी से एम पी में आने के लिए प्लस एन आई टी। तो यहाँ पे हमको N N P F C ढाई सौ दे रखा है, net factor income from abroad seventy five दिया हुआ है, एन आई टी मतलब होता है इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी, ये दोनों इनडायरेक्ट टैक्स है और सब्सिडी जो है वो थर्टी है, तो ये आएगा वन ट्वेंटी और ये आएगा, ये आएगा वन ट्वेंटी और दो सौ पचास में से आप सेवेंटी फाइव घटाओगे तो आएगा वन सेवेंटी फाइव, तो दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा टू नाइन्टी फाइव। लो हमारा आंसर आ गया टू नाइन्टी फाइव। तो होमवर्क आपका कुछ नहीं है, चार तक है बस, एक से चार तक आराम से एक एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेना, अच्छी सी नई कॉपी बना के कि भाई एक कॉपी मैक्रो की, ताकि ये बोर्ड के एग्जामिनेशन तक कॉपी रहे आपकी। उम्मीद है हर किसी का आंसर आ गया होगा टू नाइन्टी फाइव। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आप ध्यान रखना, इंपोर्ट ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी जो है वो इंपोर्ट ड्यूटी इनडायरेक्ट टैक्स है, ध्यान रखना, इंपोर्ट ड्यूटी इनडायरेक्ट टैक्स है, तो दोनों को जोड़ेंगे। खुशी ठीक कर लो आप, कोई डाउट हो तो फिर मुझे बताओ। अक्षत वेरी गुड। तो ये import duty is indirect tax, तो ये दोनों इनडायरेक्ट टैक्स हो गया और माइनस करेंगे सब्सिडी तो आ जाएगा N I T one twenty. Clear है? बाकी सब तो क्लियर है, एक बार ठीक कर लेना, कोई दिक्कत परेशानी हो तो फिर बताओ मुझे। चलो नयन वेरी गुड आ गया, देख लेना खुशी आप भी एक बार, नहीं आया हो तो फिर मुझे बता देना। अब पता वन मार्क में कैसे क्वेश्चन आते हैं, वन मार्क में ना ऐसे चार ऑप्शन दे रखे होंगे आपको। चलो आप मुझे बताना ये सही है गलत है, मैं एक ऑप्शन कर रहा हूँ, आप मुझे बताना कि ये सही है गलत, ठीक है, well done. G D P M P is equal to G N P F C plus DEP minus N F I A plus N I T. बोलो इस तरीके से चार पॉइंट दे देगा, बोले आपको बोलना सही है गलत, फटाफट जरा बताओ, रैपिड फायर जल्दी से बताओ सही है गलत है। सबका आंसर सही है, गलत है, सबका सही आंसर आ रहा है, गलत है। क्यों सर? इसमें ना ग्रॉस और ग्रॉस सेम है, तो आप डेप जो है वो क्यों लगा रहे हो, डेप हटा दो। चलो दोबारा, दोबारा क्वेश्चन, दोबारा क्वेश्चन क्लास, दोबारा क्वेश्चन। ये इक्वेशन सही है या गलत है? ये इक्वेशन सही है या गलत है? अब जो मैंने दोबारा लिखा है, जो मैंने दोबारा लिखा है ये वाला बताओ सही है या गलत है ये वाला?
ये वाला सही है, जरा बताना जरा, अब बताना जरा ये वाला सही है क्या? ये वाला ब्लैक पेन से जो लिखा है, ब्लैक पेन से जो लिखा है क्या ये सही है? देखना जरा, ब्लैक पेन से जो लिखा है, नो, यानी कि सब गलत है। अगर मैं इसको माइनस कर दूं जरा, अब मुझे बताना क्या अब सही है ये? इसको मैंने माइनस कर दिया, अब बताना जरा क्लास ये इक्वेशन सही है? इसी तरीके से आपको इक्वेशन आएगा, ठीक है नव्या, वेरी गुड। तो अब ये आपको चीज़ धीरे धीरे समझ में आने लगी कि चीज़ें कैसे कैलकुलेट होंगी, कैसे हमें करना पड़ेगा। तो National Income की पहली क्लास यहाँ पे एंड होती है। अच्छे से आपको ये फॉर्मूले अच्छे से लर्न कर लेना। ये जो तीसरा क्वेश्चन आपको होमवर्क दिया है इसको अच्छे से बना लेना। ये फॉर्मूले ग्रॉस से नेट अच्छे से लर्न कर लेना। कंपोनेंट्स जो हैं ये क्लास अच्छे से समझ लेना। National Income यानी कि N N P F C, domestic income यानी कि एन डी पी एफ सी, तो ये चीज़ें आप अच्छे से कर लेना। नेक्स्ट क्लास में जो है हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे इसके बाद वाली क्लास में, तो इसको अच्छे से कर लोगे आप लोग। और अगली क्लास में अकाउंट्स का भी सारा पढ़ के आना। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है कंटिन्यू करेंगे। एक बार सारे न्यूमेरिकल जो है अच्छे से हम पढ़ लेंगे, उसके बाद जाके हम लोग क्या करेंगे, थियोरी करेंगे। एक बार न्यूमेरिकल अच्छे से करेंगे, उसके बाद थ्योरी करेंगे, ठीक है। So good night all of you, next class में मिलते हैं और कंटिन्यू करेंगे।